पादर साथ English Classes में आप सले लोग का वागत है अब मैं ड्रामर की स्कड़ी में बेसिक ड्रामर के पाइट पॉर में चलते हैं तो आप देखें इसके पहले फ्रेलिस्ट में मैं आपको कंसुनेट और वाविल पढ़ा जुका था अब मैं उसके की बारे मजाने जा रहा हूं डिफाइं आप वाविल स्वर्ड वाट इस दुगाव में जिस अक्षर को बेंडन के आवश्रता नहीं होती यानि वह अक्षर या वह वर्ड वह लेडर जिसको कंसुनेट की आवश्रता नहीं होती जैसे है ए-ई-आई-आई-आए-आई-ओ-उ यू इसकी बेटर के आप इसवी जोए जो आप सुनेट अप सुनेट नहीं है इसलिए ये का था जाता है वाविल कराता है इसका definition होगा ए लेटर इस दिन नाट निट नीट आप सुनेट इस गाई वाविल in English there are five types of W, A, P, I, O, U now you can say we are a consonant देनन जिस अक्षरया वाट ओको वावे क्या सकता हुझे उसे consonant कहा लादा है then later which links को रवे किस वावे किस लाद गास consonant saying this B, C, D, K जैसे B भुवा तो B में E आता है K भुवा तो K में A आता है उसके बाद दीर है च distur बताया घया कि स्वल किसी कहते हैं में रकीक कैथे और आप शपण जो बसंद जोसे दे करता है यह किसो स्वल कियाओस्नदागे चालता है आप देख सकते हैं कि इंग्रिस में आपके 5 पावेल होते हैं A, B, I, O, U और 21 जो है वो लेकर होते हैं जैसे B, U, A, C, U, A, D, U, A, P, D, C इसी प्रकार हिंदी में भी देख सकते हैं कि 11 हिंदी में 11 सवर होते हैं और 33 वोस ले कांफुनेंट होते हैं हैंग्स के बार अग्ली वीडियो में मैं वोइट के पारे लिए sentence के बारे के उसके बाद फिंच के पारे में चब्चा करना हैंग्स कोटेग्स